गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं dr v.k.mishra from Gastro Liver Hospital Swaroop Nagar Kanpur. Unfortunately आपकी तबीयत खराब होती है। तबीयत खराब होने के साथ ही आपके मन में यह प्रश्न तुरंत ही खड़ा होता है कि किस डॉक्टर को दिखाएँ, आपकी जो प्रॉब्लम है उसके लिए राइट डॉक्टर कौन सा है, यह हमेशा एक क्वेश्चन आता है। तो एक जो राइट डॉक्टर है उसको फाइंड करना कभी-कभी बहुत फ्रस्ट्रेटिंग चैलेंज हो जाता है। हमारी जो बॉडी के सिस्टम्स हैं they are connected to each other and they are connected in a very complicated ways. Heart जो है ना लंग से कनेक्टेड है, लंग लिवर से कनेक्टेड है, लिवर इंटेस्टीन से कनेक्टेड है। तो जितने भी हम अगर बॉडी के ऑर्गन्स को और सिस्टम्स को देखें, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड वेज में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो वास्तव में आपकी प्रॉब्लम के लिए किस स्पेशलिस्ट की जरूरत है, वास्तव में ये काफी रिसर्च मांगती है एंड कभी-कभी काफी एक्सपर्टाइज मांगती है। नाउ आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस खड़े होते हैं कि आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो क्या आपको सबसे पहले जनरल फिजिशियन या प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास जाना चाहिए, या आपको किसी स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए, या आपको अपने प्राइमरी केयर फिजिशियन या जनरल फिजिशियन के पास जाना चाहिए, चाहिए एंड वो फिर डायरेक्ट करेगा कि आपको किस स्पेशलिस्ट को दिखाने की जरूरत है, या आप खुद डिसाइड करेंगे कि आपको किस स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए। तो चार क्वेश्चंस खड़े होते हैं जब आपकी तबीयत खराब होती है। तो it's a very challenging thing जो आपको कभी-कभी परेशान करती है। नाउ अगर आप फैमिली फिजिशियंस को देखें जिन्हें आप रोजमर्रे में छोटे-छोटे चीजों के लिए दिखाते हैं, तो बिल्कुल सही बात है कि जो फैमिली फिजिशियन है वो हर चीज का इलाज करता है, इन हर एक का इलाज करता है, चाहे छोटे बच्चे हों, फीमेल्स हों, एल्डरली हों, मेल्स हों, ऑल एज ग्रुप्स जो फैमिली फिजिशियन है treats everyone. But family physicians mostly अपनी जो क्लिनिक्स हैं या अपनी ओपीडी है उसी तक कंफाइंड है, वो इंडोर सर्विसेज या हायर जो एक प्रॉब्लम है उनको एड्रेस नहीं कर सकते। नेक्स्ट आते हैं इंटर्निस्ट, या इंटर्निस्ट वो होते हैं जो एमडी मेडिसिन लेवल के, अ, डॉक्टर्स होते हैं। ये वास्तव में क्लिनिक्स भी चलाते हैं या ओपीडीज में भी होते हैं, ये हॉस्पिटल्स में भी होते हैं। वास्तव में दे आर द वंस जो इंडोर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अगर तबीयत ज्यादा है, एडमिट होने की जरूरत है, तो जो इंटर्निस्ट हैं वो आपको हेल्प कर सकते हैं। ये वास्तव में जितने भी ऑल मेजर बॉडी सिस्टम्स हैं उनको ट्रीट करने में ट्रेन होते हैं और अगर जरूरत पड़ती है तो वो हमेशा किसी स्पेशलिस्ट की मदद ले सकते हैं। नाउ जब हम स्पेशलिस्ट की बात करते हैं तो हम एक-एक करके बात करेंगे। Number one is the cardiologist. जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं उन्हें आप हृदय रोग विशेषज्ञ के नाम से जानते हैं। जब कार्डियोलॉजिस्ट की हम बात करते हैं तो ये हार्ट की प्रॉब्लम्स का ट्रीटमेंट करते हैं, जो ब्लड वेसल्स या हार्ट से जो धमनियां निकलती हैं उनमें भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो कार्डियोलॉजिस्ट के ही डोमेन में आता है। जहां तक कार्डियोलॉजिस्ट का सवाल है, दे आर एक्चुअली फिजिशियंस। ये फिजिशियन होते हैं, ये जो ट्रीट करते हैं, number one is the coronary artery disease, या जो हार्ट की बीमारी सबसे ज्यादा होती है या जिसे इस्चेमिक हार्ट डिजीज भी कहते हैं, ये हार्ट अटैक्स ट्रीट करते हैं। अगर हार्ट की स्पीड गड़बड़ है, इरेगुलर हार्ट बीट है, तो भी कार्डियोलॉजिस्ट ही ट्रीट करते हैं। अगर हार्ट के वाल्व में कोई प्रॉब्लम है, जैसे रोमेटिक हार्ट डिजीज है, माइट्रल स्टेनोसिस है, माइट्रल रिगर्जिटेशन है, जो वाल्व से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी कार्डियोलॉजिस्ट ही ट्रीट करते हैं। और जितने भी कार्डियोमायोपैथीज होती हैं, चाहे वो डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी हो, कंस्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी हो, हाइपरटेंसिव कार्डियोमायोपैथी हो, जितनी भी कार्डियोमायोपैथीज होती हैं उनका जो ट्रीटमेंट है वो भी कार्डियोलॉजिस्ट ही करते हैं। अगर ब्लड प्रेशर आपका बहुत हाई है, अनकंट्रोल्ड है, एक्सेलरेटेड है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी आपको कार्डियोलॉजिस्ट की मदद लेनी पड़ती है। कभी-कभी जो डिसलाइपिडीमिया है वो भी कार्डियोलॉजिस्ट के डोमेन में आता है। The next one is the neurologist. जब आप न्यूरोलॉजिस्ट की बात करते हैं तो एक्चुअली ये न्यूरो फिजिशियंस हैं, ये फिजिशियंस हैं, दे आर नॉट सर्जन्स। जहां तक न्यूरोलॉजिस्ट का सवाल है या न्यूरो फिजिशियन का सवाल है, ये ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, ये तीन चीजों से जो जितनी रिलेटेड प्रॉब्लम है उनको ट्रीट करते हैं। ये जो ट्रीट करते हैं मेजर डिजीज, उनको ध्यान से देखिए। जो स्ट्रोक है जिसे आप लकवा समझते हैं, ये न्यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में आता है। बहुत सारे जो हेडेक डिसऑर्डर्स हैं, किसी भी किस्म के हो, माइग्रेन हो, नॉन माइग्रेन हो, ये सब न्यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में आता है। जो पार्किंसोनिज्म की डिजीज है, जो कंपन का रोग है, वो वास्तव में न्यूरोलॉजिस्ट ट्रीट करते हैं। जो मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, जो बहुत एक सीरियस सी बीमारी है, वो वास्तव में न्यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में आता है। जितने भी स्पीच डिसऑर्डर्स हैं वो वास्तव में न्यूरोलॉजिस्ट ही उसको एड्रेस करते हैं। जितनी भी मिर्गी जैसी चीज है या सीजर डिसऑर्डर है या जो दौरे पड़ जाते हैं, इनका जो ट्रीटमेंट है उसको प्रॉपरली वास्तव में न्यूरोलॉजिस्ट ही करते हैं। और जितनी भी न्यूरोपैथीज हैं, पेरिफेरल न्यूरोपैथी है, इनका जो ट्रीटमेंट है वो न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में ही आता है। तो जो न्यूरोलॉजिस्ट है वास्तव में brain, spinal cord and nerves, ये तीनों के उसमें काम करता है। Now the next one is the urologist. जब हम यूरोलॉजिस्ट की बात करते हैं तो वास्तव में ये मेल एंड फीमेल दोनों, इनके यूरिनरी ट्रैक्ट और किडनी, इसमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस करते हैं। ये बेसिकली सर्जन्स होते हैं, दे आर द सर्जन्स। ये male and female, particularly male जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं उनको भी ट्रीट करने का काम करते हैं। अगर हम मोटे तौर पे देखें कि यूरोलॉजिस्ट किन चीजों को ट्रीट करते हैं, उनको ध्यान से देखिए। अगर किडनी में स्टोन्स हैं तो यूरोलॉजिस्ट ट्रीट करते हैं। बिनाइन प्रोस्टेटिक जो हाइपरट्रॉफी होती है उसको यूरोलॉजिस्ट ट्रीट करते हैं। प्रोस्टेट का जो कैंसर है वो यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में आता है। जितने भी यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस हैं वो भी इन्हीं के डोमेन में आता है। अगर यूरिथ्रा में कोई स्ट्रक्चर है जिसके चलते यूरिन में प्रॉब्लम है, बार-बार यूटीआई हो रही है, तो वास्तव में उसको यूरोलॉजिस्ट ही एड्रेस करते हैं। ऐसे ही जो इरेक्टाइल डिसफंक्शंस हैं जिसके चलते इंपोटेंस डेवलप हो जाता है, वो यूरोलॉजिस्ट के डोमेन में ही आता है।
The next one is the endocrinologist. जो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हैं वास्तव में they are also known as hormone specialist. ये हार्मोन रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ये उनको एड्रेस करते हैं, उनको ट्रीट करते हैं। ये टेक्निकली फिजिशियंस होते हैं, ये सर्जन्स नहीं हैं। अगर हम ध्यान से देखें जो डिजीज सबसे ज्यादा ये एड्रेस करते हैं स्पेशलिस्ट, ये है डायबिटीज मेलाइटस या डायबिटीज इंसिपिडस। ये ट्रीट करते हैं थायराइड डिजीजेस, चाहे वो हाइपरथायराइडिज्म हो चाहे वो हाइपोथायराइडिज्म हो। जितने भी ग्रोथ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं जिसमें ग्रोथ की स्टंटिंग होती है या ग्रोथ ज्यादा होने लगती है, उनको वास्तव में एंडोक्राइनोलॉजिस्ट ही एड्रेस करते हैं। जो ऑस्टियोपोरोसिस है जिसमें बोन की थिनिंग होने लगती है, इन कैल्शियम के चलते प्रॉब्लम होती है, उसको ये जो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हैं यही एड्रेस करते हैं। जो प्राइमरी इनफर्टिलिटी है, पर्टिकुलरली जो हार्मोन रिलेटेड है, उसको भी यही लोग एड्रेस करते हैं। जहां तक पिट्यूटरी एंड एड्रिनल ग्लैंड्स हैं, इनसे रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको एंडोक्राइनोलॉजिस्ट ही वास्तव में ट्रीट करते हैं। एंड आज की तारीख में obesity has become a global problem. जो ओबेसिटी का सवाल है तो ओबेसिटी वास्तव में बहुत सारे स्पेशलिस्ट ट्रीट करते हैं, but the endocrinologist is the one जो सबसे ज्यादा इसको ट्रीट करते हैं। The next one are the oncologist. जो ऑन्कोलॉजिस्ट हैं उसको आप ध्यान से देखिए, ये वो डॉक्टर्स हैं जो कैंसर ट्रीट करते हैं, ये कैंसर को ट्रीट करने वाले डॉक्टर्स हैं। जहां तक ऑन्कोलॉजिस्ट का सवाल है, इस वाइड टर्म, जो ऑन्कोलॉजिस्ट हैं वो कई तरह के होते हैं जो आपको समझना चाहिए। Number one is the radiation oncologist. जो रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट है वो वास्तव में रेडिएशन का काम करता है, या जिसे आप मोटे तौर पे कहते हैं कि सिकाई का काम करता है। तो जो रेडिएशन दिया जाता है, रेडियोथेरेपी दी जाती है, चाहे वो एक्सटर्नल बीम से दी जाए चाहे वो इंटरनल उससे दी जाए, जो रेडिएशन का जितना भी काम है वो रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट कहते हैं करते हैं। ये वास्तव में फिजिशियंस होते हैं। The second one are the surgical oncologist. ये सर्जन्स होते हैं, ये वास्तव में कैंसर के ऑपरेट करने का काम करते हैं। Number three are the gynaecological oncologist, जो वास्तव में जो यूट्रस, ओवरी और इस एरिया में जितने भी कैंसर्स हैं उनको ट्रीट करने का काम करते हैं। ये बेसिकली गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं, ये सर्जन्स होते हैं। Number four are the medical oncologist. They are the ones जो वास्तव में फिजिशियंस होते हैं, इन जो कैंसर्स हैं उनके ट्रीटमेंट का काम करते हैं, पर्टिकुलरली द कीमोथेरेपी। पांचवें होते हैं पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजिस्ट। ये वो स्पेशलिस्ट होते हैं जो वास्तव में जो छोटे बच्चों में कैंसर्स होते हैं, चाहे वो ल्यूकीमियाज हो, चाहे वो विल्म्स ट्यूमर हो, चाहे वो हेपेटोमास हो, जो जितने भी इस तरह के छोटे बच्चों में जो कैंसर्स होते हैं उनको ट्रीट करने का काम करते हैं। They are physicians, they are known as paediatric oncologist. And the last one are the hemato oncologist. ये वास्तव में जो ब्लड कैंसर या इससे रिलेटेड जितने भी कैंसर्स हैं उनके ट्रीटमेंट का काम करते हैं। तो ये पांच छह तरह के अलग-अलग ऑन्कोलॉजिस्ट हैं जो कभी-कभी आपको ठीक से जो है आई मीन डिवाइस करने पड़ते हैं कि हमें किसकी जरूरत है, उन, उसकी आपको हेल्प लेने की जरूरत है। The next one is the gastroenterologist.
जैसा मैं हूं। जहां तक गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट का सवाल है, हम इसोफेगस को ट्रीट करते हैं यानी खाने की नली, खाने की थैली यानी स्टमक, हम इंटेस्टीन को आई मीन ट्रीट करते हैं, चाहे वो छोटी आंत हो या बड़ी आंत हो। हम लिवर रिलेटेड प्रॉब्लम को ट्रीट करते हैं, हम पेनक्रियाज रिलेटेड प्रॉब्लम को ट्रीट करते हैं, गॉल ब्लैडर रिलेटेड प्रॉब्लम को ट्रीट करते हैं। इन जो बड़ी आंत का एरिया पर्टिकुलरली रेक्टम कोलोन है, वो हमारे ही डोमेन में आता है। मोटे तौर पर जो डिजीजेस हमारे डोमेन में आती हैं या हम ट्रीट करते हैं और all liver diseases, all gallbladder related problems, irritable bowel syndrome, inflammatory bowel disease like ulcerative colitis, जितनी भी एसिड रिलेटेड इश्यूज हैं इंक्लूडिंग ऑल अल्सर्स, जीईआरडी, वो हमारे डोमेन में आते हैं। और जितने भी गैस्ट्रोइंटेस्टिनल कैंसर्स हैं वो भी हमारे ही डोमेन में आते हैं। आपको ये चीज समझने की जरूरत है कि जितने भी गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट की हम बात करते हैं, they are basically physicians, the trained physicians in the trained in gastroenterology. इसके अलावा हम बहुत सारी प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, जो कॉमन प्रोसीजर जो आपकी जानकारी में होनी चाहिए। हम अपर जीआई एंडोस्कोपी परफॉर्म करते हैं, हम बड़ी आंत के लिए कोलोनोस्कोपी परफॉर्म करते हैं, हम बाइल डक्ट को क्लियर करने के लिए एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपेनक्रियाटिकोग्राफी या ईआरसीपी परफॉर्म करते हैं, और हम अंदर एक एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड करते हैं इनसाइड ऑर्गन्स को आई मीन अल्ट्रासाउंड सोनोलॉजिकली असेस करने के लिए। जितने भी फॉरेन बॉडीज होती हैं, सिक्का निकल जाते हैं बच्चे, पिन निकल जाते हैं, उनको निकालने का काम हम गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट करते हैं। अंदर अगर कहीं से ब्लीडिंग हो रही, खून की उल्टियां हो रही हैं, उनको कंट्रोल करने का काम एंडोस्कोपी के द्वारा गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट करते हैं। अगर यहां कहीं कोई रुकावट है, खाने की नली सिकुड़ गई है, तो उसको डायलेट करने का काम है, स्टेंट प्लेस करने का काम है, वो भी हमारा ही है। और हायर प्रोसीजर्स जैसे पोयम है, ईएमआर है, ईएसडी है, और बिलियरी ट्रैक्ट में स्टेंट प्लेसमेंट का काम है या एंट्रम में स्टेंट प्लेसमेंट का काम है, ये पूरे के पूरे काम वास्तव में गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट ही करते हैं। The next one is the dermatologist. Dermatologist basically हम स्किन स्पेशलिस्ट को के लिए कहते हैं, ये स्किन का काम करते हैं, ये हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स का काम करते हैं, ये जो नाखून या नेल्स में जो भी प्रॉब्लम है वो भी इन्हीं के डोमेन में आता है। जब हम डर्मेटोलॉजिस्ट की बात करते हैं, ये वास्तव में फिजिशियंस होते हैं। ये जो मेजर डिजीज जो ट्रीट करते हैं उनको ध्यान से देखिए। जो विटिलिगो होता है या स्किन में जो सफेद दाग होते हैं, वास्तव में इनके डोमेन में आता है। जो चेहरे पे एक्नी होती है, जो दाने पड़ जाते हैं, बहुत एक्नी होते हैं, पिंपल्स होते हैं, उनका काम ये ट्रीट करते हैं। जो स्किन में सिस्ट हो जाती हैं बहुत या वार्ट्स हो जाते हैं, वो स्किन स्पेशलिस्ट ही ट्रीट करते हैं। ऑल एलर्जीज इंक्लूडिंग एक्जिमा, वो इन्हीं के डोमेन में आता है। जितने भी स्किन के फंगल इंफेक्शंस हैं वो इन्हीं के डोमेन में आते हैं। स्किन कैंसर्स का जहां तक सवाल है, इसको ट्रीट करने का काम स्किन स्पेशलिस्ट ही करते हैं। वास्तव में जो स्किन स्पेशलिस्ट हैं, स्किन, नेल और हेयर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सबको एड्रेस करने का काम करते हैं। तो जब भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो वास्तव में यह क्वेश्चन खड़ा होता है कि आपको किसे दिखाना चाहिए।
आपको जनरल फिजिशियन को दिखाना चाहिए, आपको स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए या जनरल फिजिशियन के थ्रू स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए। इस डिसाइड करने के लिए आपके पास में एक आई मीन एक बैटरी है या आपके पास में एक लिस्ट है जो डॉक्टर्स की है, स्पेशलिस्ट की है, तो अपनी प्रॉब्लम्स के हिसाब से आपको अपना जो स्पेशलिस्ट है उसको चूज करने की जरूरत है। अगर ये इंफॉर्मेशन आपको प्रॉपर डॉक्टर चूज करने में मदद करती है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं dr v.k.mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.